आज मेरे यहाँ शाम को मेहमान आने वाले हैं और वे दाल चावल रोटी सब्जी ये नहीं खाना चाहते थे, लेकिन उनको ऐसा नाश्ता चाहिए था जो भरपेट हो और उन्हें घर जाकर वापस बनाना ना पड़े। साथ उन्होंने ये भी फरमाइश रखी कि मैं कुछ महाराष्ट्रियन स्टाइल का फेमस डिश बनाऊं।
मैं क्या नाश्ता बनाऊं ऐसे सोच ही रही थी। सिर्फ मुझे दूध लाना पड़ा बाहर से, बाकी सब मेरे घर में ही था। तो घर की चीज़ों से कैसे बना सकते हैं नाश्ता, वो भी भरपूर और टेस्टी।
तो चलिए देखते हैं मैं क्या क्या बनाती हूँ मेरे मेहमानों के लिए।
ये मैंने तीन लीटर दूध लिया है। अब मैं इसे उबाल लूँगी और तब तक उबालूंगी जब तक ये आधा ना हो जाए। स्लो टू मीडियम फ्लेम पे रखना है। लकड़ी का ये चम्मच इसके ऊपर रख देते हैं ताकि दूध ऊपर आते ही छलक ना जाए।
एक तो मैंने चना लिया और उसको भिगा दिया। एक पाँच छः घंटे तो टाइम था उनके आने में, तो मैंने चने लिए और भिगा दिया।
इसमें डालूंगी मैं थोड़ा सा नमक। इसे प्रेशर कुक कर लेते हैं मीडियम फ्लेम पे और दो से तीन विसल्स देते हैं। कुकर का तीन सीटी हो गया है, ये ठंडा हो गया है। अब मैं कुकर निकाल लेती हूँ। ये देखते हैं पक गया है क्या। मस्त पक गया है ये। और दूध उबल रहा है, वहाँ पे जो मलाई निकलता है ना ऊपर का, उसको उसी में मिक्स कर देना है। और देखा ना आपने, इतने देर से दूध उबल रहा है फिर भी वो नीचे की ओर नहीं छलका, क्योंकि मैंने ये लकड़ी का चम्मच जो इसके ऊपर रख दिया था। इसका कलर तो चेंज हो गया है, लेकिन इसको थोड़ा और थिक होने का है, तो हम इसको और उबालेंगे। अब हम चलते हैं इसका डिश बनाने की तरफ। दो मध्यम आकार के प्याज मैंने रफली चॉप कर लिए हैं। अब इसका हम पेस्ट बना लेते हैं। और अदरक लहसुन, अदरक मैंने दो इंच का टुकड़ा लिया है और आठ दस लहसुन की कलियां। जो गरम मसाले यूज़ करने हैं वो है दो तेजपान दिए हैं मैंने, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक सात आठ काली मिर्च, चार पांच लौंग, तीन हरी इलायची और एक चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची। गरम मसालों को हमें भुनना नहीं है, ऐसे ही हमें मिक्सर से बारीक पाउडर कर लेना है। मैंने ये पैन ले लिया है, इसे गरम करते हैं। ये पैन गरम हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम तेल, क्योंकि सब्जी बहुत ज़्यादा है, मतलब आठ दस लोगों के लिए है, तो मैं ये डालूंगी इतना तेल।
तेल गरम हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे प्याज जो मैंने पेस्ट बना लिया था। जैसे ही प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो जाता है उसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। ये मैं डाल रही हूँ एक चम्मच और दो चम्मच। आप अपने हिसाब से डालिए, अगर कम सब्जी हो तो कम डाल सकते हैं आप। अब जब तक ये कच्चापन नहीं निकल जाता और तेल अलग नहीं होता अदरक लहसुन मसालों से, हमें इसको भुनना है। अब ये अदरक लहसुन भुन चुका है। अब हम डालेंगे इसमें मसाले। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर मैं दो चम्मच डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से डालिए। थोड़ा सा ये स्पाइसी अच्छा लगता है। मैं डालूंगी थोड़ा सा आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। नमक डालते हैं स्वाद अनुसार। ध्यान रखिए हमने चने में भी डाला था, अब इसमें थोड़ा सा डालेंगे सिर्फ मसाले के लिए। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। और वो जो ड्राई गरम मसाला पाउडर बनाया था ना, हम उसे भी डाल देते हैं। वो भी अपने मर्जी से डालिए। मैं यहाँ एक चम्मच डाल रही हूँ। मिक्स कर लेते हैं इसे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको पका लेते हैं। एक दो तीन मिनट के लिए इसे पका लेते हैं। दो तीन मिनट हो गया। अब हम इसमें डाल देते हैं चने। है मैंने एक टमाटर काट लिया है ये साइज के, इसमें डाल देते हैं। और जो चने का पानी निकला था ना कुकर में से, वो भी इसमें डाल देते हैं, उसको फेंकना नहीं है।
इसका रस्सा एकदम पतला रहता है। अब इसको अच्छी तरह से हम पकने देते हैं दस बारह मिनट के लिए, स्लो फ्लेम। ये दूध बॉईल हो चुका है अच्छी तरह से। अब मैं ये चम्मच निकाल लेती हूँ और देखिए इसका रंगत एकदम बदल गया है। अब हम डालेंगे इसमें शक्कर। मैं एक कप ले रही हूँ, आप अपने मर्जी से जितना चाहे कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इसको चलाते रहिए थोड़ी देर के लिए, जब तक शक्कर पिघल नहीं जाता, जल सकता है नीचे से। अब दस बारह मिनट हो गए हैं, हम ये निकालते हैं लिड इसका। ये पक चुका है अच्छी तरह से और देखिए ये तरी ऐसे रहना चाहिए, पतला। अगर गाढ़ा रहता है तो वो चना मसाला रहता है, ये तो तरी बना रहे हैं हम, इसलिए इसको पतला ही रखना है रसा को। अब इसमें हम डाल देते हैं फाइनल आधा चम्मच गरम मसाला और हरा धनिया हम जब सर्व करते हैं ना तब डाल देते हैं। चलिए अब इसे बाजू में रख देते हैं। यहाँ पर मैंने गरम पानी रखा है, हम डालते हैं घी। मैं डालूंगी अब सेवाएं। ये सेवाएं आप किसी भी ग्रॉसरी शॉप में मिल जाता है। लाइट गोल्डन होने तक हमें इसे भुनना है। सेवाएं अब भुन चुके हैं अच्छी तरह से, गोल्डन हो गए हैं। अब इसमें हम डालते हैं पानी। गर्म पानी है, अच्छे से अच्छा से गर्म पानी डालना है। अब ये सेवई पक चुके हैं, अब इसको हम वो दूध में डाल देते हैं। ये हम सेवई डाल देते हैं। हम डाल देते हैं एक चम्मच इलायची पाउडर, अब इसको ठंडा होने देते हैं और फ्रिज में रख देते हैं। हम ठंडा ठंडा कूल कूल भी सर्व कर सकते हैं या तो फिर गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हैं। ये ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा मस्त एकदम। ये मैं रख देती हूँ ठंडा होने के लिए। अब हम जाएंगे पोहा की तरफ। ये मैंने जाड़ पोहा लिया है, मोटा पोहा ये मैंने उसको धो लिया है और ऐसे जाली में डाल दिया है ताकि पानी सब निकल जाता है उसमें से। ये मैंने थोड़े मटर डाल दिए हैं बॉईल होने के लिए। इसमें पानी में डालूंगी थोड़ा सा शक्कर। इसको मैं बॉईल कर लेती हूँ मटर को। अब इसमें डाल देंगे तेल। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। मैंने पतले पतले प्याज काट लिए हैं, चार छोटे। प्याज का रंग थोड़ा बदल गया है। अब इसमें हम डाल देते हैं हरी मिर्च। आप अपने हिसाब से डालिए हरी मिर्च, आप जितना चाहते हैं। और जैसे ही हम हरी मिर्च डालते हैं हम इसमें डाल देते हैं नमक, ताकि मिर्ची हमारे मुंह में तीखा न लगे। आप इसमें आलू भी डाल सकते हैं, बॉइल्ड आलू। क्योंकि हम ये tarri poha बना रहे हैं तो मैं आलू नहीं डाल रही हूँ।
प्याज सुनहरे हो चुके हैं।
अब हम डाल देते हैं करी पत्ते, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, और जो मटर हमने पकाए थे ना, बॉईल किए थे, वो भी डाल देंगे। अब इसमें हम डाल देते हैं पोहा। पोहा फूल गया है अच्छी तरह से।
इसमें डालेंगे हम एक चम्मच शक्कर, क्योंकि ये छोटी चम्मच है, मैं दो डालूंगी। और ये जो हरा धनिया है ना, मैं इसी में मिक्स कर देती हूँ। भर भर के लिया है मैंने। अब मिक्स कर लेते हैं। इसमें हम डाल देते हैं नींबू का जूस, एक नींबू का जूस है। अब इसको ढक के हम एक सात आठ मिनट के लिए भाप लेते हैं। बीच में से चलाते रहना, नहीं तो नीचे से जल जाएगा। ये मैंने खीर सर्व कर दिया है बाउल में। अब मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स डालूंगी, थोड़े से किशमिश, काजू। ये हो गया खीर सर्व करना। अब मैं दूंगी tarri poha. ये मैंने पोहा सर्व कर दिया है। अब इसमें डालूंगी हरा धनिया, फिर मैं डालूंगी सेव, सूखा नारियल। इसमें हम डालते हैं हरा धनिया। ये नाश्ता तैयार हो गया। आज मैंने नागपुर का फेमस tarri poha बनाया है और ये सेवई की खीर।